कल का दिन क्रिप्टो इंडस्ट्री के लिए, उसके इतिहास के लिए, उसके हिस्ट्री के लिए सबसे वर्स्ट दिन था। एक्सचेंज जो थी, जानी मानी एक्सचेंज जो है, वो धराशायी हो गई। बहुत सारे क्रिप्टो के कॉइन्स जो हैं, वो बिल्कुल तरीके से ब्लीडिंग करने लगे। तो मैं आज इसी पर बात करूँगा और आपको नटशेल में ये बताने की कोशिश करूँगा कि आगे क्या हो सकता है क्रिप्टो इंडस्ट्रीज के अंदर। बिटकॉइन की पोजीशन कहाँ तक गिर सकती है, इथेरियम की पोजीशन कहाँ तक गिर सकती है और कितना पॉसिबिलिटी है क्रिप्टो मार्केट को रिकवर करने की आने वाले टाइम में, ये सारी हम चर्चा करेंगे नटशेल में। तो बने रहिएगा, आप देख रहे हैं Earn with rk मेरा यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है आर के गुप्ता। तो दोस्तों शुरू करते हैं और सबसे पहले मैं बात करता हूं कल के दिन की। और कल की पोजीशन ये थी कि सारे के सारे, अगर मैं बात करता हूं कॉइन्स क्रिप्टो मार्केट पर केवल डॉग, डॉगी को छोड़कर सारे के सारे धराशायी हो रहे थे, रेड हो रहे थे, बुरी तरीके से गिर रहे थे। मैं अभी अगर आपको मार्केट की एक झलक दिखा दूं तो पोजीशन क्या चल रही है वो देखिए आप। यहां सारा कुछ रेड हो रहा है। बीटीसी जो है वो 16,600 पर पहुंच गया, इथेरियम जो है 1188 पर पहुंच गया। आप देखिए बीएनबी जो है दो सौ इक्यासी, मतलब सात परसेंट, नौ परसेंट, ग्यारह परसेंट, ये हो क्या रहा है मार्केट के अंदर आप देख रहे हैं। आपने सोचा भी नहीं होगा कि ऐसा हो सकता है। एक एक्सचेंज के डाउन होने से, एक एक्सचेंज के गिरने से कितना बड़ा इंपैक्ट क्रिप्टो मार्केट पर पड़ा, ये आप देख सकते हैं। इसकी वजह यह है दोस्तों कि लोगों के अंदर जो कॉन्फिडेंस था क्रिप्टो करेंसी के ऊपर वो ख़त्म हो गया। और मैंने कल ट्वीट भी किया था कि दोस्तों जब तक बड़ी-बड़ी वेल्स मार्केट में हैं और जब तक बहुत बड़े-बड़े जो इन्वेस्टर हैं, जैसे आपके सैम हैं, आपके सीजे बाइनेंस हैं, जैसे आपके सेलर हैं, इन्होंने बहुत ज़्यादा अपनी क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्टमेंट कर रखा है। बहुत सारे बिटकॉइन, बहुत सारे क्रिप्टो करेंसी पर इन्होंने होल्ड कर रखा है। और क्या होगा कि कभी भी मान लो कोई भी बंदा, जैसे मैं सेलर की बात करता हूं जो माइक्रो स्ट्रेटजी के जो सीईओ हैं, अगर वो अपना होल्डिंग जो है उनके पास, जितने भी उनके पास बिटकॉइन है, अगर वो सो, सेल करते हैं तो आप सोच सकते हैं कि मार्केट की पोजीशन क्या पहुंच जाएगी। तो जब तक होल्ड है तब तक अच्छा है, लेकिन वही स्थिति अभी आई। और होता क्या है कि ये एक तरीके से आपको एक सीख देकर गया, आपको एक नॉलेज देके गया कि क्रिप्टो करेंसी में क्या हो सकता है और क्या नहीं हो सकता। दोस्तों दे, आप देखें इतने सारी एक्सचेंज चल रही हैं, बहुत सारी एक्सचेंज आपने देखा होगा पिछले कुछ दिनों से मार्केट में बाढ़ आ गई है और केवल FTX की बात नहीं करूं, बहुत सारी और भी एक्सचेंज हैं, लेकिन FTX जो है वो बहुत ही अच्छी थी, उसका वॉल्यूम बहुत अच्छा था उस एक्सचेंज का। और मैं आपको बताऊं कि 2019 में ये डेवलप हुई, चालू हुई और जिस तरीके से ये ग्रो की, लोगों ने जिस जिस तरीके से इसको पसंद किया, वो एक बहुत बड़ी चीज़ थी। लेकिन इतनी बड़ी एक्सचेंज अगर डाउन हो जाती है, गिर जाती है और बुरी तरीके से धराशायी हो जाती है, तो ये एक बहुत बड़ा चिंता का विषय बनता है और लोग जो हैं और भी एक्सचेंजेस के बारे में सोच सकते हैं कि ऐसा हो सकता है। और इसी से क्या होता है, शुरू होता है लोगों के अंदर एक अविश्वास पैदा शुरू हो जाता है कि हम किस एक्सचेंज पर पैसे रखें, किस एक्सचेंज पर हम ट्रेडिंग करें। कभी उनके दिमाग में ये भी आता है कि बाइनेंस भी ऐसा हो सकता है, बाइनेंस के साथ भी ऐसा हो सकता है, या ओके कॉइन के साथ भी ऐसा हो सकता है, या और बहुत सारी बिटथंब है, बहुत सारी एक्सचेंज हैं जिनके साथ वो काम कर रहे हैं, उनके साथ भी क्या ऐसा हो सकता है। तो दोस्तों मैं आपको बताऊं कि क्या होता है, आपने देखा होगा कि एक्सचेंज जब बनती हैं तो वो अपना एक टोकन रिलीज जरूर करती हैं। मैक्सिमम जो एक्सचेंजेस हैं वो टोकन रिलीज करती हैं। FTX के साथ भी यही हुआ कि उन्होंने अपना टोकन जो है वो रिलीज किया और क्या हुआ उसके पीछे रीजन मैं आपको क्लियर कर देता हूं। तो इसकी जो सिस्टर कंपनी है अल्मेडा, उसने क्या किया कि इसके जो FTX token थे वो बहुत ही सस्ते में शुरू में खरीद लिए और माइंड कर लिए। और होता भी यही है कि जितनी भी एक्सचेंजेज हैं जो अपना टोकन्स निकालती हैं वो अपना पहले ही बहुत सारा स्टोर करके रखती हैं अपने पास टोकन्स को जो वो निकाल रही है और जो बेच जो सेल कर रही हैं। उसके बाद क्या हुआ कि FTX ने FTT को पंप करना शुरू किया और ऐसा हमेशा होता है और भी कॉइन्स के साथ होता है, क्रिप्टो करेंसी के साथ, जो इसके साथ सबसे बड़ा माइनस पॉइंट है कि वो लोग इसको पंप करते हैं जानबूझकर, जिससे लोग इसको बाई करें कि अरे भाई इस पे तो बहुत अच्छी ट्रेडिंग हो रही है। और जिस समय पंप होना शुरू करता है और लोग फिर बाई करना शुरू करते हैं, उसके बाद उसका जो प्राइस है वो बढ़ जाता है। तो अल्मेडा ने क्या किया कि उसने ये पोस्ट किया कि जो FTT है टोकन वो उसका कोलेटरल है, उसको सपोर्ट करता है FTX को। जो भी FTX पर जो फंड आ रहा है, जितने भी हमारे इन्वेस्टर्स का जो रख रहे हैं, वो FTT जो है वो कोलेटरल है, उसका जो पैसा कोलेटरल है, जो पैसा उन्होंने इकट्ठा किया था। लेकिन वो इकट्ठा केवल लोगों का था, उनका अपना कुछ नहीं था। और हुआ ये कि आपने देखा होगा कि बाइनेंस के पास भी FTT थे और बाइनेंस ने भी अपने जो FTT, जब इन्होंने इंटरनल न्यूज इस, इस बारे में पता किया कि इस तरीके की कुछ कहानी चल रही है, तो बाइनेंस ने एक फॉरवर्ड स्टेप उठाकर उसको बेचना शुरू कर दिया। और उसके बाद स्क्यूविया कैपिटल करके है, उसके पास भी करीबन 214 मिलियन डॉलर के जो थे वो FTT थे जो उसने लिक्विडेट कर दिए। और पोजीशन जो थी FTT की, मैं अगर आपको दिखाता हूं कि क्या पहुंच गई, ये देखिए FTT की पोजीशन जो है अभी पहुंच गई 2.6 पर।
दोस्तों, इतनी बुरी हालत एफटीटी की हो सकती है ये किसी ने सोचा नहीं था। कहाँ एफटीटी जो था 27-28 डॉलर पर चल रहा था और जो बहुत सारे लोग यूट्यूबर्स भी थे जिनमें बहुत सारे शामिल, वो ये कह रहे थे कि एफटीटी जो है फ्यूचर है आने वाले टाइम का। ऑब्वियसली इसलिए क्योंकि एक्सचेंज भी जो थी वो नंबर दो की थी और उम्मीद ये की जा रही थी कि आने वाले टाइम में बाइनेंस को केवल एफटीएक्स ही टक्कर दे सकती है। तो दोस्तों ये सारी चीजें थी। दूसरा आप ये देखिए कि जो अल्मेडा थी, अल्मेडा जो कंपनी है उसके पास सोल भी था बहुत सारा और उसने सोल भी जो था वो बाई कर रखा था और उसको भी निकाला उसने। और अभी मैं अगर सोल की बात करता हूं तो सोल की पोजीशन भी आप देखिए यहां बहुत खराब हो गई है। 38 डॉलर का चल रहा था और अभी पहुंच गया था ये आप देखिए 12 डॉलर का, थोड़ा सा सुधरा है और पहुंच गया है अभी करीबन 14 डॉलर पर। तो सोल की पोजीशन भी जो थी वो इसलिए खराब हुई कि मार्केट में बहुत सारा जो सोल था वो आ गया बिकने के लिए। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें चल रही थी। कल मैंने एक ट्वीट किया था और जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि 320 मिलियन डॉलर के सोल जो हैं वो 24 आवर्स में मार्केट में आने वाले हैं। और हुआ ये कि वो कैसे आने वाले हैं कि वो सब स्टैकिंग पे लगे हुए थे और उनकी स्टैकिंग जो थी उसका टाइम पीरियड जो है वो ख़त्म हो रहा था। और ये सारे मार्केट में जब आएंगे तो आप सोच सकती है कि पोजीशन क्या हो सकती है सोल के मार्केट की। आप ये अभी देख रहे हैं। और मैं आपको बताऊं कि अभी और भी जो सोल है वो नीचे गिर सकता है, तो इसलिए थोड़ा सा सुरक्षित रहिएगा। तो दोस्तों कल बहुत सारी खबरें जो थी वो मार्केट में चल रही थी, ट्विटर पर चल रही थी, मीडिया में चल रही थी और ये कहा जा रहा था कि बाइनेंस जो है वो एफटीएक्स को खरीदने जा रही है, उसको एक्वायर करने वाली है। लेकिन कल रात जो बाइनेंस की तरफ से न्यूज आई वो ये आई कि वो एफटीएक्स का जो उनका खरीदने का प्लान था उसको उन्होंने कैंसिल कर दिया है। उसकी वजह से, उसकी वजह यह है कि उसके ऊपर जो है लायबिलिटी बहुत ज़्यादा है और जो यूएस गवर्नमेंट है उसकी जो सिक्योरिटी कमीशन है, एसईसी है, उसकी पूरी नज़र है एफटीएक्स के ऊपर कि ये क्या कर रही है, इसका कितना पैसा है। तो वो उस स्क्रूटनी में जाना नहीं चाहते बाइनेंस। उस चक्कर में उन्होंने कल जो थी ट्वीट करके सबको बता दिया कि हम लोग जो है हमारा जो प्लान था एफटीएक्स को लेने का उसको हमने रिजेक्ट कर दिया है और अभी हमारा कोई प्लान नहीं है एफटीएक्स को बाई करने का। किस तरीके से चीजें जो है मार्केट में जो है आ रही हैं। और आपको बताऊं कि एफबी की मतलब फेसबुक की और उसकी जो पेरेंट कंपनी है मेटा, उसकी स्थिति बहुत खराब है। और करीबन सुनने में जो आ रहा है खबर वो ये है कि 11,000 के करीब एम्प्लॉय उन्होंने सैक कर दिए हैं, निकाल दिए हैं, फायर कर दिए हैं। दोस्तों अब जल्दी से मैं बात कर लेता हूं क्योंकि बहुत सारे लोगों की ये क्वेश्चन रहता है कि बीटीसी का बॉटम क्या है और बीटीसी कहां जा सकता है आने वाले टाइम में। और तो दोस्तों यहां मैंने आप देखिए यहां मैंने बीटीसी का चार्ट खोल लिया बिटकॉइन का और अभी आप देख सकते हैं पोजीशन जो है वो बिटकॉइन की चल रही है 16,604 की।
ये जो बिटकॉइन है ये पंद्रह हजार तक नीचे गिर गया था, पंद्रह हजार से भी नीचे चला गया था कुछ कुछ एक्सचेंज पर, थोड़ा सा संभला है और अभी आ गया है सोलह हजार छह सौ पर। यहां देखें तो यहां एक डबल बॉटम पैटर्न बन रहा है और ये भी दिखाता है कि मार्केट जो है आने वाले टाइम में बियर हो सकता है, बिटकॉइन और भी नीचे जा सकता है। तो दोस्तों जहां तक मुझे लग रहा है इसका जो अभी सपोर्ट लेवल है करीबन करीबन चौदह हजार साढ़े चौदह हजार के आसपास है अभी का इमीडिएट जो सपोर्ट लेवल है। लेकिन दोस्तों अगर यहां से ये ऊपर उठता है और अगर कुछ अच्छी न्यूज आती है मार्केट में, वो करीबन जा सकता है यहां से ऊपर उठ के ये अठारह हजार डॉलर तक फिर से रिकवर कर सकता है। अब दोस्तों बात करते हैं इथेरियम की, तो आपको मैं बताऊं कि इथेरियम भी जो है वो मोटा-मोटा बिटकॉइन को ही फॉलो करता है। तो आप इथेरियम, बिटकॉइन, बीएनबी इन सबको भी आप उसी तरीके से देख सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया। और मैं आपको बताऊं कि लोग कहते हैं कि हमें इन्वेस्टमेंट कम कर, कब करना चाहिए, तो मैं आपको शुरू से बताया हूं कि जब भी आप बियर मार्केट चल रहा है एक बहुत अच्छा मौका है इसमें आप क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्टमेंट करने का। और हमेशा ध्यान रखिएगा कि ऐसी क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्टमेंट कीजिएगा जो पीछे से डिसेंट्रलाइज हो, जो सेंट्रलाइज ना हो। अगर सेंट्रलाइज होगा तो एफटीटी की तरह ही केस हो सकता है किसी भी कॉइन का, तो इस पर ध्यान रखिएगा। और मैं हमेशा आपको ये कहता हूं कि कोशिश करिएगा कि बिटकॉइन में, इथेरियम में और जो मैटिक वगैरह जो अच्छे कॉइन हैं उसमें इन्वेस्टमेंट कीजिएगा और हमेशा एसआईपी करिएगा। हर पंद्रह दिन के बाद, हर महीने के बाद जो भी आपका पोर्टफोलियो है, जितना भी आप पोर्टफोलियो बनाना चाहते हैं, और हमेशा ध्यान रखिएगा कि अपना पोर्टफोलियो जो है वो अलग-अलग बाइफरकेट करके कॉइन में डालिए, इथेरियम में डालिए और बहुत सारे जो अच्छे अच्छे कॉइन हैं जिसके लिए, जिसके लिए मैं आपको एक फ्रेश वीडियो लेकर आऊंगा बहुत जल्दी, जो मैं आपको बताऊंगा कि कौन से कॉइन्स ऐसे हैं जो आने वाले टाइम में आपको बहुत अच्छा फायदा दे सकते हैं। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ, और अगर आपने हमारा टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि उस पर भी हम अपडेट जो है वो देते रहते हैं, बहुत सारी नई नई चीजें आती रहती हैं। ट्विटर हमारा फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि ट्विटर हमारा रात दिन ट्वेंटी फोर बाई सेवन काम करता है और उस पर डिटेल न्यूज़ जो हैं वो हम फ्लैश करते रहते हैं। अगर आपने ट्विटर ज्वाइन नहीं किया है और अगर आपने हमारा चैनल ज्वाइन नहीं किया है, यूट्यूब चैनल ज्वाइन नहीं किया है, तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी का बटन दबा लीजिएगा, जिससे आपको हमारी जो नोटिफिकेशन जो है आपको मिलती रहे। काफी कुछ अपडेट हुई, अगली बार फिर किसी नई ताजा अपडेट के साथ आपके सामने फिर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।